नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार में एक बार फिर से सत्ता पलट होने वाली है, यानी कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री की कुर्सी पर तो रहेंगे ही, लेकिन सहयोगी को सत्ता से बेदखल करेंगे। यानी कि लालू प्रसाद यादव की पार्टी राजद कांग्रेस को सत्ता से बेदखल करने की तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। इसी बीच न सिर्फ लालू प्रसाद यादव की तरफ से बल्कि कहीं न कहीं नीतीश कुमार की तरफ से विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। लालू प्रसाद यादव का निशाना जेडीयू है और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा है। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के चार विधायकों को लेकर लालू प्रसाद यादव की कोशिश है कि वे उनका समर्थन करें, लेकिन हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा का जो शीर्ष नेतृत्व है वो तैयार नहीं हो रहा है। एक खबर यह भी है कि आरजेडी की तरफ से जेडीयू विधायकों को, को तोड़ने की कोशिश, उस रणनीति पर काम किया जा रहा है, लेकिन उसमें भी सफलता नहीं मिली है। दूसरी जो हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं वो यह कि कांग्रेस के भी विधायक सुरक्षित नहीं हैं। कहीं ना कहीं कांग्रेस विधायकों को भी तोड़ने की कोशिश की जा रही है। हालांकि कांग्रेस का जो शीर्ष नेतृत्व है, चाहे वो प्रदेश के अध्यक्ष हों अखिलेश सिंह या फिर सीएलपी लीडर शकील अहमद खां हों, इन दोनों नेताओं ने सिरे से खारिज किया है कि हमारे तमाम जो विधायक हैं वो पूरी तरीके से एकजुट हैं, वो कांग्रेस के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं, महागठबंधन में हैं। लेकिन आज विधायक दल की, कांग्रेस विधायक दल की बैठक पूर्णिया में थी, उसमें से कई विधायक नहीं पहुंचे, अभी तक नहीं पहुंचे। अब से थोड़ी देर पहले हमने जब जानकारी ली तो अब तक पांच विधायक ऐसे थे जो वहां पर नहीं पहुंचे थे। उन पांच विधायकों को लोगों ने देखा नहीं, उनका कोई ट्रेस भी नहीं मिल रहा है, यानी कि वो पांचों विधायक ट्रेसलेस हैं। एक के बारे में खबर आई है, नेतृत्व को बताया गया है कि चूंकि उनके घर में कोई फंक्शन है, लिहाजा वे उस कार्यक्रम से, उस बैठक में शिरकत नहीं करेंगे, लेकिन अन्य के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पा रही है। क्या वे दूसरे दल के संपर्क में हैं, इसकी भी कोई प्रमाणिक सूचना नहीं है, लेकिन वहां ये लोग नहीं पहुंचे तो सवाल उठना स्वाभाविक है, क्योंकि जिस तरह से बिहार में राजनीति हो रही है, बिहार में जिस तरह से राजनीतिक हलचल जारी है, कहा जा रहा है कि सभी दल एक दूसरे में तोड़फोड़ की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बिहार में जो मैजिक नंबर है, न तो कोई, न तो जो सत्ता पक्ष है वो मैजिक नंबर से बहुत ऊपर है, और जो विपक्ष होने की कुर्सी पर जो आरजेडी जाने वाली है वो मैजिक नंबर से महज कुछ विधायकों की संख्या उसके पास कम है, तो उसी को लेकर के तोड़फोड़ की जा सकती है। लालू प्रसाद यादव भी चुप नहीं बैठे हैं। खबर है कि कांग्रेस विधायकों पर जेडीयू की तरफ से डोरे डाले जा रहे हैं। उसमें से कई विधायकों के नाम की चर्चा है, लेकिन हम उस चर्चा पर नहीं जा रहे हैं, बल्कि हम आपको यह प्रमाणित खबर बता रहे हैं कि आज जो पूर्णिया में कांग्रेस आला कमान ने जो बैठक, कांग्रेस का जो प्रदेश नेतृत्व है उसने जो बैठक बुलाई थी, उसमें से पांच ऐसे विधायक हैं जो अब तक नहीं पहुंचे। अब नहीं पहुंचने की कई वजह हो सकती है, लेकिन अब तक नहीं पहुंचे हैं। उसमें से विक्रम के सिद्धार्थ हैं, नीतू कुमारी जो हिसुआ की विधायक हैं, संजय तिवारी जो बक्सर के विधायक हैं, विश्वनाथ राम जो राजपुर सुरक्षित सीट है वहां के विधायक हैं, और प्रतिमा प्रतिमा है, वो प्रतिमा कुमारी हैं, प्रतिमा कुमारी, वे भी अभी तक बैठक में नहीं पहुंची हैं। हालांकि इनके बारे में, संजय तिवारी के बारे में बताया गया है कि संजय तिवारी के घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम है, कोई शादी विवाह का कोई कार्यक्रम है, लिहाजा उन्होंने सूचना दी है कि वे इस बैठक में शिरकत नहीं कर सकते हैं। बाकी के बारे में कोई जानकारी अभी तक नहीं लग पाई है, चाहे वो सिद्धार्थ हो, चाहे वो नीतू सिंह हो, विश्वनाथ राम हो या फिर प्रतिमा हो, इनके बारे में कोई जानकारी अभी तक नहीं है। अब से कुछ देर पहले हमने वहां इनपुट लिया तो बताया गया कि इन लोगों के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है, न जानकारी मिल पाई है, न इन लोगों को किसी ने देखा है। तो कहा जा रहा है कि इन लोगों की मंशा क्या है। कहीं ना कहीं नेतृत्व को भी अब यह थोड़ा शंका लगने लगा है कि आखिर ये लोग क्यों नहीं आए हैं, सूचना भी नहीं दिया गया है। तो जो चर्चा थी कि कांग्रेस में कांग्रेस के विधायक असमंजस में है, कांग्रेस के विधायक नाराज हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की तरफ से नीतीश कैबिनेट में मंत्रियों दो और मंत्री मांगा जा रहा था, लेकिन नीतीश कुमार तैयार नहीं हो रहे थे। कांग्रेस नेतृत्व से भी कुछ विधायक नाराज हैं और नीतीश कुमार से कुछ विधायकों का व्यक्तिगत रिश्ता है, व्यक्तिगत संबंध है, लिहाजा उस व्यक्तिगत संबंध की वजह से ऐसा हो सकता है कि कांग्रेस के कुछ विधायकों में टूट हो सके। आज जब पूर्णिया में ये पांचों विधायक नहीं पहुंचे हैं तो स्वाभाविक है कि सवाल उठेगा और इसी सवाल के बाद अब यह चर्चा शुरू हो गई है कि कांग्रेस विधायक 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 अलग गुट के तौर पर बिहार में काम कर सकते हैं। हालांकि आधिकारिक तौर पर कोई इसकी पुष्टि नहीं है, सिर्फ चर्चा के आधार पर है। लेकिन जो पांच विधायक अनुपस्थित हुए हैं उससे कहीं ना कहीं अब यह उस पर बल में, उस चर्चा पर बल मिल रहा है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस के विधायक नाराज हैं। अब नाराजगी कैसे खत्म होगी, क्या वाकई में कांग्रेस के विधायक टूटेंगे, यह तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आज अभी तक की जो बड़ी खबर यही है कि ये पांचों विधायक नेतृत्व के सामने आज हाजिर नहीं हो सके हैं, यानी कि जो विधायक दल की बैठक थी उस बैठक में ये लोग शिरकत नहीं कर, नहीं कर सके हैं। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।